अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपके साथ विंटर स्पेशल Gajar ka halwa की रेसिपी शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करना और जो मेरे चैनल पे नए हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो यहाँ पे मैं दो किलो गाजर को जो है इस तरह कद्दूकस करके रख ली हूँ। अब एक बर्तन में हम गाजर को डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं दो किलो गाजर की रेसिपी बना रही हूँ। तो अब इसमें मैं दूध डालूँगी। तो दूध यहाँ पे मुझे 750 ग्राम दूध टोटल लगे थे। मैं थोड़ा यहाँ पे भी डालकर फिर रुक गई, फिर उसके बाद मुझे और लगा तो मैं और थोड़ा इसमें दूध को ऐड कर दी। तो टोटल जो यहाँ पे दूध इस्तेमाल हुआ है 750 ग्राम दूध। तो अब मुझे कम लग रहा है तो मैं और थोड़ा इसमें ऐड कर दूँगी। और दूध डालने के बाद हम गाजर को पकने के लिए रख देंगे और एक से दो बार इस तरह हम चलाते भी रहेंगे। जब दूध थोड़ा सा कम हो जाएगा तब हम इसमें शक्कर ऐड करेंगे। तो शक्कर यहाँ पे मैंने दो कप शक्कर पहले ऐड की हूँ, फिर मुझे थोड़ा कम लगा तो मैं एक कप और शक्कर इसमें इस्तेमाल की हूँ। टोटल यहाँ पे तीन कप शक्कर मुझे यहाँ पे लगा। तो आप शक्कर जो है अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और अब मैं इसको स्लो फ्लेम पे छोड़ दूँगी पकने के लिए। और दूसरे पैन लेंगे हम एक, उसमें दो से तीन चम्मच हम देसी घी ऐड करेंगे। और यहाँ पे कुछ काजू बादाम ली हूँ, पिस्ता, काजू बादाम, इनको हम फ्राई कर लेंगे हल्का सा। ज़्यादा कलर नहीं इसका चेंज करना है, बल बस हल्का सा इसको फ्राई करके हम निकाल लेंगे। बस इतना ही फ्राई करेंगे। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी और कुछ काजू को भी इस तरह मैं गार्निश करने के लिए वो भी मैं फ्राई करके ले लूँ। यहाँ पे मैं टोटल खोया इस्तेमाल कर रही हूँ जो आधा किलो के करीब है। तो इसको भी हम हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। अब मैं गैस को बंद कर दूँगी और अब इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर और जो काजू बादाम पिस्ता हमने फ्राई किए थे वो हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा गार्निश के लिए बचा के रखेंगे। और खोया भी जो है यहाँ पे मैं आधा डालूँगी और थोड़ा सा गार्निश करने के लिए जो है वो बचा के रख दूँगी। अब इन सबको जो अच्छे से हम मिक्स करेंगे और अब मैं इसको स्लो फ्लेम पे 10 से 15 मिनट के लिए रखूँगी। और 10 से 15 मिनट के बाद Gajar ka halwa बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो अब इसको एक प्लेट में हम या बॉल में सर्व कर लेंगे। तो एक बॉल में सर्व कर लेंगे हम इसको। और उसके बाद मैं इसके किनारे में जो खोया हमने बचा के रखे थे उससे मैंने इसको गार्निश कर ली हूँ और ऊपर से काजू बादाम पिस्ते से गार्निश कर ली हूँ। तो फ्रेंड्स, आपको ये कैसी लगी रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएं और रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करना, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना और जो मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपी आप लोग को सबसे पहले पहुँचे। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़। मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें।